नमस्कार दोस्तों, अगर आप कहीं भी आयुर्वेद के छात्र हैं तो ऐसे में निश्चित रूप से एक सपना होगा आपका भी कि हम भी किसी आयुर्वेद के कॉलेज में टीचर बने, क्योंकि टीचर बनना वास्तव में बहुत ज़्यादा सौभाग्य की बात होती है। और आप जो है अगर किसी भी कॉलेज में आप एज ए टीचर ज्वाइन करते हैं तो आप अपने ज्ञान का प्रचार और प्रसार आसानी से कर सकते हैं। जो भी आपके अनुभव है आप उन अनुभवों को अपने छात्रों के बीच शेयर कर सकते हैं। तो ऐसे में शिक्षक कैसे बन सकते हैं किसी भी आयुर्वेद के कॉलेज में, क्या क्या इसके प्रोसीजर्स हैं, क्या स्टेप्स हैं और कैसे हम ऐसे किसी भी टीचिंग पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, तो आज का वीडियो इसी विषय पर आधारित है। और इस वीडियो के बनाने का मकसद सिर्फ यही है कि इसके बारे में बहुत से छात्रों का सवाल था कि अगर हम टीचर बनना चाहें तो हमें क्या क्या करना होगा। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, जिससे कि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो कि टीचर बनने के लिए कौन कौन सी चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है और कौन से क्वालिफिकेशन की ज़रूरत पड़ती है। तो सबसे पहले जानना यह जरूरी है कि अगर आप टीचर बनना चाहते हैं तो आपकी क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए। तो क्वालिफिकेशन जनरली आप देखते होंगे किसी भी विज्ञापन को तो वहाँ दो हिस्सों में बटा होता है। पहला तो होता है एसेंशियल क्वालिफिकेशन और दूसरा होता है डिजायरेबल क्वालिफिकेशन। किसी भी संस्था में टीचर बनने के लिए तीन पोस्ट होती हैं। पहला है assistant professor, दूसरा है एसोसिएट प्रोफेसर और तीसरा है प्रोफेसर, या कई अलग जगहों पे लेक्चरर, रीडर और प्रोफेसर, इन नामों से भी इन पदों को जाना जाता है। हम यहाँ बात करेंगे सिर्फ assistant professor या लेक्चरर की, क्योंकि सबसे पहला स्टेप वही होता है जब आप किसी भी कॉलेज को एज ए टीचर आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो टीचर बनने की यानी कि लेक्चरर या assistant professor बनने की जो एसेंशियल क्वालिफिकेशन है वो है बी एम एस और एम डी, वो भी किसी जो रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से या इंस्टीट्यूट से होना चाहिए जो भारत सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त संस्थान हो और सी सी I am द्वारा मान्यता प्राप्त हो। एसेंशियल क्वालिफिकेशन के अलावा कुछ डिजायरेबल क्वालिफिकेशन भी मांगी जाती है आपसे, जिसमें कि पहला है पी एच डी और दूसरा है टीचिंग एक्सपीरियंस और तीसरा है किसी अच्छे अच्छे जर्नल्स में आपके जो रिसर्च पेपर है यानी कि आपने क्या शोध किया है उसके पब्लिकेशंस। तो एसेंशियल में एम बी एम एस और एम डी और डिजायरेबल में पी एच डी, टीचिंग experience और रिसर्च पब्लिकेशन। क्वालिफिकेशन के बाद आप कहाँ ज्वाइन करना चाहते हैं, यानी किसी गवर्नमेंट कॉलेज को ज्वाइन करना चाहते हैं या प्राइवेट कॉलेज को ज्वाइन करना चाहते हैं, तो इसमें भी अलग अलग चीज़ें आपसे मांगी जाती हैं। अगर प्राइवेट कॉलेज ज्वाइन करना हो तो उसके लिए बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट्स नहीं होती हैं। अगर आपने एम डी पास कर लिया है तो आसानी से भी किसी भी प्राइवेट कॉलेज को ज्वाइन कर सकते हैं। लेकिन अगर आप गवर्नमेंट सेक्टर को ज्वाइन करना चाहते हैं, किसी भी गवर्नमेंट के आयुर्वेद मेडिकल कॉलेज में ज्वाइन करना चाहते हैं, तो यहाँ बहुत सारे स्टेप्स है, प्रोसीजर्स है। आप डायरेक्टली किसी भी गवर्नमेंट कॉलेज को आप ज्वाइन नहीं कर सकते। तो गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन में भी अलग अलग टाइप के इंस्टीट्यूशंस होते हैं। एक तो है कि जो स्टेट गवर्नमेंट है उनके कॉलेजेज हैं, जो दूसरे हैं यूनिवर्सिटी है, और तीसरा है इंस्टीट्यूट है। तो जो गवर्नमेंट के स्टेट कॉलेजेज हैं, अगर वहाँ आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो इसके लिए जो रेस्पेक्टिव स्टेट है वहाँ के लोक सेवा आयोग यानी कि पब्लिक सर्विस कमीशन समय समय पर जो रिक्त पद है लेक्चरर के या प्रोफेसर के या रीडर के, उनका विज्ञापन निकलता है और उसको आप भरने के बाद आप ज्वाइन कर सकते हैं। और स्टेट के जितने भी कॉलेजेज हैं वहाँ पे अगर आप लेक्चरर के रूप में ज्वाइन करना चाहते हैं तो वहाँ मोस्टली आपसे एम बी एम एस और एम डी ही मांगा जाता है। लेकिन अगर गवर्नमेंट सेक्टर में हम यूनिवर्सिटी की बात करें या इंस्टीट्यूट की बात करें तो वहाँ का क्राइटेरिया थोड़ा सा अलग होता है। अलग अलग जो इंस्टीट्यूट है वो अलग अलग अपने डिजायरेबल एसेंशियल क्वालिफिकेशन तो यही रहता है, लेकिन जो डिजायरेबल क्वालिफिकेशन है उसमें सबके अलग अलग रूल्स होते हैं जो उस इंस्टीट्यूट के जो रूल होते हैं उस पर डिपेंड करते हैं। कई जगहों पर पे स्केल भी मांगा जाता है कि आपने किस पे स्केल पे काम किया है, आपके पास टीचिंग एक्सपीरियंस है या नहीं है। तो ये सारी चीज़ें अलग अलग चीज़ों पे मांगी जाती हैं। तो जो स्टेट के कॉलेज है वहाँ पे यू पी एस सी के थ्रू सामान्य रूप से देखा जाए तो इंटरव्यू ही आयोजित होता है और इस और उसी इंटरव्यू के रिजल्ट के आधार पे आपको नियुक्ति दे दी जाती है। लेकिन बहुत से ऐसे जो यूनिवर्सिटी हैं वहाँ पे अगर आप लेक्चरर बनना चाहते हैं तो आपको रिटन टेस्ट भी देना पड़ता है और रिटन टेस्ट के बाद इंटरव्यू होता है, जिसके बाद आप अगर सेलेक्ट होते हैं तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। और कुछ यूनिवर्सिटीज हैं वहाँ पे भी लगभग यही क्राइटेरिया है कि आप रिटर्न देंगे और फिर आप इंटरव्यू में सिलेक्शन के बाद ज्वाइन करेंगे। लेकिन कुछ ऐसे भी यूनिवर्सिटी हैं जहाँ केवल इंटरव्यू ही होते हैं और उसी इंटरव्यू के आधार पे आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो स्टेट में पब्लिक सर्विस कमीशन के थ्रू होता है और यूनिवर्सिटी या जो इंस्टीट्यूट होते हैं वहाँ पे सबके अपने अपने रिक्रूटमेंट सेल होते हैं, उसके माध्यम से जो है इंटरव्यू या एग्जाम आयोजित होते हैं और उसमें सिलेक्शन के बाद आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो लेक्चरर के बाद अब बात कर लेते हैं रीडर और प्रोफेसर की, यानी कि एसोसिएट प्रोफेसर और प्रोफेसर की। तो ये दोनों पद जो है हायर फैकल्टी माने जाते हैं और इसके लिए जनरली हर जगह इंटरव्यू ही आयोजित किया जाता है। तो रीडर और प्रोफेसर बनने के लिए आपको जो है टीचिंग एक्सपीरियंस की जरूरत पड़ती है। सामान्य रूप से अगर देखा जाए तो लेक्चरर से रीडर बनने के लिए आपको पाँच साल की टीचिंग एक्सपीरियंस की जरूरत पड़ती है। रीडर से प्रोफेसर बनने के लिए आपको तीन साल के एक्सपीरियंस की जरूरत पड़ती है। लेकिन कुछ ऐसे भी मामले हैं जहां पे अगर आप प्रमोट नहीं हो पाए तो अगर आपने दस साल एज ए लेक्चरर काम किया है तब भी आप प्रोफेसर के लिए एलिजिबल हो जाते हैं। तो ये दो क्राइटेरिया हैं प्रमोशन के लिए। तो जो गवर्नमेंट कॉलेजेज में है वहाँ पे आप डायरेक्ट प्रमोट नहीं हो सकते। यहाँ पे अगर आपको लेक्चरर से रीडर बनना है या रीडर से प्रोफेसर बनना है तो इनका पूरा प्रोसेस है। या तो आप जो टाइम बाउंड प्रमोशन होता है उसके माध्यम से आप प्रमोट हो सकते हैं या डी पी सी के माध्यम से आप प्रमोट हो सकते हैं, लेकिन इसका एक लंबा प्रोसेस है। लेकिन अगर आप प्राइवेट कॉलेज में लेक्चरर हैं तो वहाँ पे रीडर और प्रोफेसर बनने के लिए इतनी सारी मुश्किलें नहीं आती हैं, आप आसानी से आप वहाँ पे प्रमोट होकर रीडर और प्रोफेसर बन सकते हैं। गवर्नमेंट कॉलेजेज में या यूनिवर्सिटी या इंस्टीट्यूशन में आ, रीडर और प्रोफेसर यानी कि एसोसिएट प्रोफेसर और प्रोफेसर बनने के लिए प्रमोशन तो है ही, लेकिन इसके अलावा बहुत से जगहों पे डायरेक्ट रिक्रूटमेंट भी होता है, यानी कि आप डायरेक्ट जो है एसोसिएट प्रोफेसर और प्रोफेसर के पदों पे विज्ञापन निकलता है और उसके माध्यम से आप वहाँ पे रीडर या प्रोफेसर आप बन सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में जितनी भी चीज़ें थी किसी भी कॉलेज में या यूनिवर्सिटी में या इंस्टीट्यूट में टीचर बनने के लिए हमने आपको डिटेल में आपको बता दिया। फिर भी अगर आपको कोई भी शंका हो तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। और अगर ये वीडियो आपका अच्छा लगे तो इसे अधिक से अधिक शेयर जरूर कीजिए और कोई भी इस विषय पर सुझाव देना चाहते हैं तो उसे भी आप नीचे कमेंट बॉक्स में आप लिखकर हमें दे सकते हैं। तो इसी के साथ आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार और जय हिंद।